आप लोगों ने मुझे काफ़ी कमेंट किया है कि ujjivan small finance bank के ऊपर वीडियो बनाइए, तो इस वीडियो में आपको डिटेल्स में बताने वाला हूं कि अगर आप ujjivan small finance bank में अपना अकाउंट ओपन करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये अकाउंट कैसा है, कौन सा डेबिट कार्ड मिलता है, क्या-क्या चार्जेस रहता है, हिडन चार्जेस क्या-क्या रहता है, डेबिट कार्ड का लिमिट कितनी रहती है, saving account में क्या-क्या मिलता है welcome kit में, सब कुछ आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। ujjivan small finance bank की जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है, क्योंकि ujjivan small finance bank में ऐसे कुछ कमाल के फीचर्स बेनिफिट मिलते हैं जो कि बाकी बैंकों में नहीं मिलता है। जैसे कि इस बैंक में आपको सबसे ज़्यादा Interest Rate मिलता है saving account पे, अप टू सात परसेंट का Interest Rate मिलता है। साथ में इसमें आपको one year free debit card मिलता है, दूसरे साल से आपको चार्जेस देने होते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूं कि कितने चार्जेस लगते हैं डेबिट कार्ड के सेकेंड ईयर से। ऐसे कई सारे और बेनिफिट हैं इस बैंक के, ujjivan small finance bank के। तो मैं आपको बताता हूं कि इसमें आपको और क्या-क्या बेनिफिट मिलता है। इस बैंक में आप इंस्टेंट अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन एक ज़ीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जिसके लिए आपको घर बैठे फुल केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। इस बैंक में कोई भी पर्सन अकाउंट ओपन कर सकता है, अठारह साल से ज़्यादा एज है तो वो अकाउंट बहुत ही आसानी से ओपन कर सकता है। ujjivan small finance bank में आप डिजिटल saving account ओपन कर सकते हैं, जो ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है, जिसमें आपको किसी भी तरह का कोई भी पैसा अपने अकाउंट में मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी। इसमें आपको one year free debit card मिल जाता है। आपको दूसरे साल से चार्जेस देने होंगे, दूसरे साल से कितना चार्जेस देना होगा वो मैं आपको वीडियो के आगे बताऊंगा। साथ में इस बैंक में आपको फ्री एसएमएस अलर्ट की भी सर्विसेज मिल जाती है, जैसे कि अगर आप अपने फ़ोन से मिस कॉल करते हैं तो आपको एसएमएस के थ्रू आपके अकाउंट में कितना बैलेंस है वो उसकी जानकारी मिल जाती है। तो इसके लिए भी आपको ये बैंक कोई भी चार्जेस नहीं लेता है। अच्छी बात यह है कि इस बैंक में आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन गुना कस्टमर सपोर्ट मिलता है, वो भी टोल फ्री नंबर से आप कांटेक्ट करके कस्टमर की कस्टमर सपोर्ट की मदद ले सकते हैं। इस बैंक के सबसे खास बात यह है और अच्छी बात यह है कि इस बैंक में आप ujjivan small finance bank के किसी भी ब्रांच में जा सकते हैं, इंडिया में कोई भी ब्रांच से कांटेक्ट कर सकते हैं, वहां से आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। ujjivan small finance bank की अब डेबिट कार्ड की बात करते हैं, जो हमारे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। तो इस डेबिट कार्ड में आपको अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन मिल जाता है अगर आप ujjivan small finance bank के एटीएम से विड्रॉ करते हैं तो। मंथ में कोई लिमिट नहीं है, और अगर आप अदर एटीएम से अगर आप पैसा विड्रॉ करते हैं या फिर कुछ भी करते हैं तो आपको मंथ में छः ट्रांजैक्शन लिमिट मिलती है, जो कि आजकल आपको कोई भी बैंक छः ट्रांजैक्शन लिमिट कोई भी प्रोवाइड नहीं करता है। इस बैंक में आपको रुपए की तरफ से क्लासिक डेबिट कार्ड दिया जाता है, जिसका चार्जेस सेकेंड ईयर से आपको सौ रुपये लगेगा।
साथ में जीएसटी। सेकेंड ईयर से आपको सौ रुपये चार्जेस देना होगा प्लस में जीएसटी, और पहले साल बिल्कुल फ्री में आपको मिलेगा। पहले साल आप बिल्कुल फ्री में यूज़ कर सकते हैं। दूसरे साल से आपको मात्र सौ रुपये चार्जेस देने होंगे एटीएम कार्ड के लिए। अगर इस बैंक की एटीएम कार्ड की डेली विड्रॉल लिमिट की बात करें तो डेली इस एटीएम कार्ड से आप पच्चीस हज़ार रुपये कैश विड्रॉ कर सकते हैं। और अगर आप पोस्ट मशीन में यूज़ करते हैं, जैसे शॉपिंग करते हैं, तो वहाँ पे आप पचास हज़ार रुपये डेली खर्च कर सकते हैं। चेकबुक की बात करें तो आपको चेकबुक 25 लीव्स की पचहत्तर रुपये में मिलेगा। अगर आप चेकबुक चाहते हैं तो अलग से रिक्वेस्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको चेकबुक नहीं मिलेगा। अगर आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस बैंक में आपको इनिशियल फंडिंग करके आप जीरो बैलेंस अकाउंट को यूज़ कर सकते हैं। अब क्या है कि इनिशियल फंडिंग ये बैंक कुछ दिन पहले बिल्कुल free of cost account open हो जाता था, लेकिन अभी recently Ujjivan small finance bank में अकाउंट बहुत ज़्यादा ओपन हो रहा था जीरो बैलेंस अकाउंट में, जो कि उतना ज़्यादा अकाउंट यूज़ नहीं हो रहा था। तो इसीलिए यहाँ पे ujjivan small finance bank ने एक छोटा सा रिस्ट्रिक्शन लाया है, इनिशियल डिपॉजिट डिपॉजिट का मेथड यहाँ पे लाया है, जिससे अगर आपको जेन्युइनली अगर ujjivan small finance bank में अपना अकाउंट ओपन करना है तो आप दो हज़ार रुपये का इनिशियल डिपॉजिट करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इनिशियल डिपॉजिट जो भी होता है वो आपका ही पैसा होता है, ये बैंक वाले आपका पैसा नहीं खाते हैं, आपका अकाउंट में ही रहता है। अकाउंट ओपन होने के बाद इस पैसे को आप चाहें तो आप चाहें तो इस पैसे को बहुत ही आराम से अपने अकाउंट से निकाल सकते हैं, आपका अकाउंट जीरो बैलेंस में रन होगा। अगर इस बैंक की कंक्लूजन पॉइंट पे बात करूं कि आपको अकाउंट ओपन करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो आपके नियरेस्ट में अगर ujjivan small finance bank है तो ये बेस्ट बैंक है आपके लिए। अगर आप कम चार्जेस में अपना अकाउंट बैलेंस मेंटेन करना चाहते हैं, ओपन करना चाहते हैं, तो ये सबसे अच्छा बैंक है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें वन ईयर का कोई भी चार्जेस भी नहीं है और सेकेंड ईयर से मात्र आपको सौ रुपये चार्जेस देने होंगे। इस बैंक में सबसे अच्छी बात यह है कि इस बैंक में आप सबसे ज़्यादा ब्याज दर अर्न कर सकते हैं। अगर आप अच्छे खासे पैसे रखेंगे तो आपको अच्छे खासे रिटर्न्स भी इस बैंक में आपको saving account के थ्रू मिलेगा। आपके नियरेस्ट में है तो आपको अकाउंट ज़रूर ओपन करना चाहिए ujjivan small finance bank में। बाकी अगर आप Interest Rate के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं, अकाउंट ओपनिंग का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, उस पर क्लिक करके आप सीधे उस पेज पे जा, जा सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप किसी और बैंक के बारे में जानना चाहते हो मुझे वो भी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में जो भी ujjivan small finance bank में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं ये वीडियो उसके साथ आप ज़रूर शेयर करिएगा।